पहला क्वेश्चन है, मिडवाइफ टोड है। ये क्वेश्चन पीजीटी 2013 में पूछा गया था कि मिडवाइफ टोड है कौन सा। इसमें ऑप्शन सही होगा, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं। इसमें ऑप्शन सही होगा पहला, एलाइट्स। एलाइट्स मिडवाइफ टोड कहा जाता है, यानी एलाइट्स को मिडवाइफ टोड कहते हैं और यह अधिकांशतः यूरोपीय देशों में पाया जाता है। जो यूरोपीय देश हैं वहां पर अधिकांश रूप से पाया जाता है और इसके नर में पैतृक संरक्षण के गुण पाए जाते हैं, यानी पेरेंटल केयर पाया जाता है। और यह टैडपोल की उत्पत्ति तक निषेचित अंडों को अपने जांघ के पास सुरक्षित रखता है। जो नर होता है यह टैडपोल की उत्पत्ति तक निषेचित अंडों को, यानी जब टैडपोल उत्पन्न होता है तब तक निषेचित अंडों को अपनी जांघ के पास सुरक्षित रखता है। इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, पैतृक संरक्षण कहा जाता है, पेरेंटल केयर्स कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मिडवाइफ टोड कहा जाता है। देखिए उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है, कौन एक मिडवाइफ टोड कहा जाता है। ये क्वेश्चन पीजीटी 2005 में पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला, एलाइट्स मिडवाइफ टोड कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाद विहीन उभयचर किस गण से संबंधित हैं। पाद विहीन यानी जिनमें पाद नहीं होते हैं, ऐसे उभयचर किस गण से संबंधित हैं। चार गण दिए गए हैं। पीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, जिम्नोफियोना। जिम्नोफियोना गण से संबंधित होते हैं पाद विहीन उभयचर। आपको बता दें कि जिम्नोफियोना या एपोडा, जिम्नोफियोना कहो या एपोडा गण के अंतर्गत पाद विहीन यानी लिम्बलेस उभयचर आते हैं, पाद विहीन उभयचर पाए जाते हैं जिनमें पाद नहीं पाए जाते हैं और इनकी लगभग 55 प्रजातियां पाई जाती हैं। 55। उदाहरण स्वरूप अगर देखा जाए तो इथियोफिस जो होता है, यूरेओटाइफलस होता है आदि हैं, ये जो पाद विहीन होते हैं। एन्यूरा के अंतर्गत पूंछहीन, जबकि यूरोडीला के अंतर्गत पूंछ युक्त उभयचर आते हैं। जो एन्यूरा है इसके अंतर्गत पूंछहीन, जिनमें पूंछ नहीं होती है, वो जंतु आते हैं, और जो यूरोडीला है इसके अंतर्गत पूंछ युक्त उभयचर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादविहीन Amphibia प्राणी किस ऑर्डर में रखे गए हैं। पादविहीन Amphibia प्राणी जो होते हैं ये किस ऑर्डर में रखे गए हैं। चार ऑर्डर दिए गए हैं, इसमें से ऑप्शन सही होगा सी, जिम्नोफियोना। अभी ये क्वेश्चन देखिए पहले आया था कि पादविहीन उभयचर किस गण से संबंधित हैं। अब यहाँ पर पूछा गया कि पादविहीन Amphibia प्राणी किस ऑर्डर में रखे गए हैं, उसी क्वेश्चन को घुमाकर पूछा गया है, तो इसमें क्या होगा, जिम्नोफियाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पाद रहित उभयचर होता है? देखिए, पाद रहित उभयचर की बात की गई है। ये क्वेश्चन टीजीटी 2005 में पूछा गया था। तो पाद रहित उभयचर इथियोफिक्स होता है, इथियोफिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या होती है। जो मेढक होता है इसमें मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? सात जोड़ी, आठ जोड़ी, नौ जोड़ी, दस जोड़ी। ये क्वेश्चन टीजीटी 2004 में पूछा गया था। इसका आंसर सही होगा डी, मेढक में मेरु तंत्रिकाओं की संख्या दस जोड़ी होती है। आपको बता दें कि मेढक जो होता है, जो फ्रॉग होता है, इसमें टेन पेयर्स स्पाइनल नर्व्स पाई जाती हैं या दस जोड़ी मेरु तंत्रिकाएं पाई जाती हैं और इनमें कपालीय तंत्रिकाओं की संख्या भी दस जोड़ी होती है। अगर कपालीय तंत्रिकाएं पूछी जाएं तो उनकी संख्या भी दस जोड़ी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में कपाल का फर्श बनता है एक बड़ी टी आकार की अस्थि द्वारा, जिसे कहा जाता है। टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। इसका आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन आप लोग के सामने दिए गए हैं और प्रश्न पूछा गया है कि मेढक में कपाल का फर्श बनता है एक बड़ी टी आकार की अस्थि द्वारा, उस अस्थि को क्या कहा जाता है? आंसर होगा डी, पैरास्फेनाइड। पैरास्फेनाइड कहा जाता है। आपको बताते चलें कि मेढक में कपाल का संपूर्ण फर्श, इंटायर फ्लोर जो होता है, एक बड़ी सी पैरास्फेनाइड अस्थि द्वारा ढका होता है और यह अस्थि कपाल की फर्श को दृढ़ता प्रदान करता है, कठोरता प्रदान करता है और इसका आकार डैगर टी जैसा होता है। डैगर टी यानी जैसे उल्टा टी होता है, बिल्कुल वैसे ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में हृदय धड़कन की दर होती है। मेढक में हृदय धड़कन की दर क्या होती है? टीजीटी 1999 में क्वेश्चन पूछा गया था। ये आंसर इसको बताना है कि कौन सा सही होगा इसमें। आंसर सही होगा इसमें पहला, मेढक में हृदय की धड़कन चौसठ बार प्रति मिनट होती है। अगर मनुष्य में पूछा जाता तो बहत्तर बार प्रति मिनट होती, लेकिन यहाँ पर मेढक में पूछा गया है इसलिए हृदय की धड़कन कितनी होगी? चौसठ बार प्रति मिनट होगी। आपको बताते चलें कि मेढक में प्रत्येक हृदय चक्र या कार्डियक साइकिल लगभग जीरो दशमलव नौ चार सेकंड में पूरा होता है। जो मेढक का कार्डियक साइकिल है, हर एक कार्डियक साइकिल दशमलव नौ चार सेकंड में पूरा होता है। इस प्रकार से मेढक में जो हृदय स्पंदन की दर होती है वो चौसठ बार प्रति मिनट होती है, यानी एक मिनट में चौसठ बार धड़कता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डक्टस बोटैलिस उपस्थित होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था कि डक्टस बोटैलिस उपस्थित होता है। आंसर होगा इसका पहला राना में। Amphibia में चार जोड़ी महाधमनी आर्क उपस्थित होते हैं, चार जोड़ी। तीसरी, चौथी और पांचवी तथा छठी जोड़ी में पांचवी अल्प विकसित या अनुपस्थित होती है और चौथी जोड़ी पार्श्व महाधमनी या रेडिक्स से जुड़कर डक्टस बोटैलिस का निर्माण करती है। डक्टस बोटैलिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में वाई के आकार की हड्डी होती है। मेढक में वाई के आकार की हड्डी का नाम बताना है। टीजीटी 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी टेरिगॉइड। ये मेढक में वाई के आकार की हड्डी होती है। आपको बता दें कि मेढक के मुंह के ऊपरी जबड़े या अपर जा में छह जोड़ी हड्डियां होती हैं। जो ऊपरी जबड़ा होता है उसमें छह जोड़ी हड्डियां होती हैं और वे आपस में मिलकर मैक्सिलरी आर्क का निर्माण करती हैं। इसका जो बाह्य भाग होता है वो प्रीमैक्सिला, मैक्सिला और क्वाड्रेटोजुगल से, जबकि अंतः जो भाग होता है वो पैलेटाइन, स्क्वेमोसल तथा टेरिगॉइड से बना होता है। और मेढक में टेरिगॉइड हड्डी वाई के आकार की होती है, जैसा कि आपको भी बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक की आदर्श कशेरुका का सेंट्रम होता है। आदर्श कशेरुका का सेंट्रम बताना है क्या होता है। आंसर सही होगा इसका बी, अग्रवर्ती होता है, अग्रवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक की आठवीं कपाल तंत्रिका मस्तिष्क को किस अंग से जोड़ती है? आठवीं कपाल तंत्रिका मस्तिष्क को किस अंग से जोड़ती है? नाक, कान, जीभ, फैरिंक्स। आंसर इसमें सही होगा बी, कान से जोड़ती है। बता दें कि आठवीं कपाल तंत्रिका को श्रवण या ऑडिटरी तंत्रिका कहा जाता है, श्रवण या ऑडिटरी नर्व कहा जाता है। और यह संवेदी या सेंसरी तंत्रिका होती है जो मस्तिष्क को कान से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक में अग्रपाद का अंगुलास्थि सूत्र होता है। अग्रपादों में अंगुलियों का सूत्र क्या होता है, यह प्रश्न पूछा गया है। यह क्वेश्चन टीजीटी 1999 में पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा पहला जीरो दो दो तीन तीन। ये मेढक में जो अगला पैर होता है, अग्रपाद होता है, ये अंगुलास्थियों का सूत्र होता है। बता दें कि मेढक के अग्रपाद में या फोर लिम्ब में अंगूठा यानी थंब अनुपस्थित होता है, अंगूठा नहीं होता है। इसके अग्रपाद का अंगुलास्थि सूत्र इसीलिए जीरो दो दो तीन तीन होता है।
एक्सोलोटल लार्वा संबंधित है। एक्सोलोटल लार्वा किससे संबंधित है? ऑप्शन सही होगा इसमें बी, कुछ उभयचरों से संबंधित है। ये क्वेश्चन टीजीटी 2011 में पूछा गया था। और एक्सोलोटल लार्वा कुछ उभयचर जैसे कौन सा है? एम्फीस्टोमा आदि से संबंधित होता है और इसमें नियोटिनी अवस्था पाई जाती है। नियोटिनी अवस्था, आपको बता दें कि लार्वा अवस्था में ही शारीरिक रूप से बने रहने और लैंगिक विकास जनन योग्य होने की क्रिया ही नियोटनी अवस्था कहलाती है। और थायराक्सिन की कमी के कारण इनके लार्वा में रूपांतरण नहीं होता है, क्योंकि थायराक्सिन की कमी हो जाती है इसलिए उसमें रूपांतरण नहीं होता है और इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता आ जाती है, यानी वयस्क नहीं होते हैं, मैच्योर नहीं होते हैं, तभी उनमें परिपक्वता आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोटिनी पाई जाती है। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, नियोटिनी किसमें पाई जाती है? आंसर सही होगा डी, एक्सोलोटल में पाई जाती है। आपको बताते चलें कि एक्सोलोटल में नियोटेनी अवस्था पाई जाती है और थायराक्सिन की कमी के कारण इनके लार्वा में रूपांतरण नहीं होता है। अभी मैंने आपको बताया था मेटामॉर्फोसिस नहीं होती है, इनके अवयस्क में ही यौन परिपक्वता पाई जाती है, यानी सेक्सुअल मैच्योरिटी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिंभक जनन देखा जाता है। डिंभक जनन किसमें देखा जाता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा पहला, एम्फीस्टोमा में डिंभक जनन देखा जाता है। डिंभक जनन क्या है ये आपको बता देते हैं। तो जो एम्फीस्टोमा होता है इसका कायांतरण नहीं होता है, अर्थात इसमें लार्वा अवस्था में ही जनन प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है और यह वयस्क में परिवर्तित हुए बिना ही जनन योग्य हो जाता है। ऐसी जनन प्रक्रिया को ही डिंभक जनन कहा जाता है या नियोटिनी कहा जाता है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि लैंगिक विकास जनन योग्य होने की क्रिया ही नियोटिनी कहलाती है। जबकि क्या शर्त है कि लार्वा अवस्था ही हो, यानी कायांतरण ना हो, वो वयस्क ना हुआ हो और जनन योग्य हो जाए तो उसे ही नियोटिनी कहा जाता है या डिंभक जनन कहा जाता है। नियोटिनी को हिंदी में डिंभक जनन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सोलोटल डिंभक दर्शाता है, क्या दर्शाता है? आंसर सही होगा सी, डिंभक जनन तथा छद्म जनन दोनों दर्शाता है। अब डिंभक जनन तो मैंने बताया कि क्या होता है, छद्म जनन जान लेते हैं क्या होता है। तो यह लार्वा अवस्था में जनन करता है और लार्वा अवस्था में जनन की क्रिया छद्म जनन कहलाती है। और अंतिम क्वेश्चन है, सबसे बड़ी आरबीसी किसमें पाई जाती है? सबसे बड़ी आरबीसी किसमें पाई जाती है? आंसर इसमें बताना है जल्दी से खोज कर कि सबसे बड़ी आरसी किसमें पाई जाती है।
आंसर सही होगा सी, सबसे बड़ी आरसी एम्फियोमा में पाई जाती है। एम्फियोमा बता दें कि समस्त जंतुओं में एम्फीबियन की आरबीसी सबसे बड़ी होती है। जो एम्फीबियन की आरबीसी है, रेड ब्लड कार्पल्स हैं, ये सबसे बड़ी होती हैं। जैसे एम्फियोमा आपको बताया, इस तरह से प्रोटियस जो होता है इसमें भी सबसे बड़ी होती है। तो इसमें सबसे बड़ी आरबीसी पाई जाती है।